Welcome back to Malviya CAD solution. आज हम DXF file को कैसे एक्सपोर्ट करते हैं SolidWorks में उसके बारे में जानेंगे। तो चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए और वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। देखिए हमें हमने यहाँ पे एक वुडन टेबल क्रिएट किया हुआ है। इसकी असेंबली पूरी इस तरह से सारी सीटें हमने असेंबल की है। अब हमें क्या करना है, इन सारी सीटों को DXF file में कन्वर्ट करना है ताकि हम अपनी लेज़र कटिंग से मशीन से इसके कट लगा सके या प्रोफाइल कटिंग कर सके। तो इसके लिए हमें क्या करना है, तो सबसे पहले हमें इन सारी सीटों को एक ही एक ही फेस में सेट करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो हमने यहाँ पे देखिए इसका एक पार्ट इस तरह से ओपन किया है। अब इसे हम DXF file या DWG file में एक्सपोर्ट करेंगे। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे सिंपली आपको कर्सर ले जाना है और राइट क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए एक्सपोर्ट टू DXF DWG इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए सेव कॉपी, और यहाँ पे आप अपना DXF file का कोई भी नाम यहाँ पे दे सकते हैं। मैंने यहाँ पार्ट टू करके सेव किया है। हमें फेस कौन सी लेनी है, ये हमने ये इस वाली फेस को सिलेक्ट किया है और सिंपली आपको ओके कर देना है। यहाँ पे देखिए इसके फेस, लूप्स और एजेस ये सारे सिलेक्ट कर दिए। देखिए इस तरह से ये हमारी DXF file यहाँ पे शो हो रही है। इसे आप अपने लेज़र कटिंग मशीन से या प्रोफाइल कटिंग से कट कर सकते हैं। इसे यहाँ से सेव कर देना है। सिंपली मैं अभी यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ। अब हम चाहते हैं कि हमारे सारे पार्ट्स एक ही सीट में हमें कटिंग करने हैं, तो उसके लिए उसके लिए क्या करेंगे, तो देखिए हमने यहाँ पे सारी सीट असेंबली के रूप में यहाँ पे सेट कर दी है। असेंबली की फाइल में देखिए हमने इस तरह से गैप यहाँ पे सेट किए है ताकि हमारे लेज़र कटिंग मशीन से सब सही तरीके से कट लग सके। अब इसको हमें सेव कैसे करना है DXF file में, तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक्सपोर्ट वाला जो ऑप्शन आ रहा था वो इसमें शो नहीं हो रहा है। तो हमें सेव करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे सेव वाले ड्रॉप डाउन में जाना है। ड्रॉप डाउन में जाने के बाद यहाँ पे Save As करना है। Save As में हमें यहाँ पे इसका टाइप सिलेक्ट करना है DXF, क्योंकि हमें ये DXF file में सेव करना है। और यहाँ पे इसका नाम दे देते हैं जो भी आप जिस नाम से सेव करना चाहते हैं, और यहाँ पे सिंपली सेव कर देना है। सेव करने के बाद देखिए यहाँ पे एक्सपोर्ट किस एक्सपोर्ट कैसे करना है उसके लिए पूछ रहा है। तो यहाँ पे फेसेस, लूप्स, एजेस, अगर हम ये करेंगे, इसकी फेस ये सिलेक्ट करेंगे इस तरह से, और ओके कर देंगे। तो देखिए इसमें जो फेस हमने सिलेक्ट किए वो एक ही यहाँ पे DXF file शो होगी। तो आपको क्या सिलेक्ट करना है, एनोटेशन व्यू। एनोटेशन व्यू में जाके यहाँ पे जिस डायरेक्शन में हमने ये फाइल क्रिएट की है उसे सिलेक्ट कर देना है। तो हमने करंट वाला ये अभी जो जिसकी पोजीशन है वही हमने सिलेक्ट किया है और ओके कर देना है। देखिए इसमें ये सारे सारी सीट यहाँ पे अवेलेबल है और आप इसे अपने लेज़र कटिंग मशीन से कट कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.